हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel Excel cool में। और आज हम बताने वाले हैं कि जो भी हमारा इन्वर्टर एसी आता है, जितने भी इन्वर्टर एसी स्प्लिट में आते हैं, चाहे वो अलग अलग कंपनियों का अदर ब्रांड हो, कोई भी ब्रांड हो, उसमें जो हमारा सेंसर लगा होता है उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। जैसे कि एक डिस्चार्ज सेंसर होता है और एक यहाँ पे सेंसर लगा हुआ है, आप देख सकते हो, और एक सेंसर हमारा इधर पीछे लगा होता है। ये सेंसर क्या काम करता है और ये किस तरीके से काम करता है और ये क्यों लगा होता है, तो इसकी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे और बात करेंगे। अगर इन्वर्टर एसी में देखा जाए तो जितने भी इन्वर्टर एसी आते हैं, इंडोर और आउटडोर को मिला के दोनों में सेंसर जो अगर काउंट करें तो दोनों में सेंसर होते हैं, पाँच सेंसर लगे होते हैं। दो जो है इंडोर में होता है और आउटडोर में जो हमारा है वो तीन सेंसर होता है। लेकिन ये क्या काम करते हैं और कैसे काम करता है इसके बारे में हम आपको पूरा जानकारी देंगे। और जो हमारा नॉन इन्वर्टर होता है, जो कि हमारा सादा स्प्लिट एसी होता है, जो इन्वर्टर नहीं होता है, उसमें हमारा सिर्फ और सिर्फ इंडोर में ही दो सेंसर लगे होते हैं। तो आज हम इसी के बारे में जानकारी देंगे। और आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे। तो सबसे पहले आपको सेंसर दिखा देते हैं। ये हमारा जो है डिस्चार्ज सेंसर है और एक यहाँ पे सेंसर होता है और एक यहाँ पे सेंसर होता है। ये तीन सेंसर हमारे इन्वर्टर एसी में लगे होते हैं। अब ये सेंसर के बारे में बताते हैं, ये सेंसर काम क्या करता है। सपोज़ कि अगर आपका यहाँ से जो डिस्चार्ज प्रेशर हमारा जो निकलता है, ये डिस्चार्ज के पाइप में लगा होता है, जब हमारा डिस्चार्ज का प्रेशर यहाँ से निकलता है तो ये हीटिंग जो है ना बहुत ज़्यादा रहता है, तो उसके हीटिंग के टेम्परेचर को ये सेंस करता है और बताता है कि हमारा डिस्चार्ज का टेम्परेचर इतना है करके। अभी जैसे सपोज कि दो टन का मशीन है या वन टन का मशीन है तो अलग अलग सेंस करता है। और ये जो कंप्रेसर होता है वो डीसी होता है। जैसे इसका टेम्परेचर हाई होता है तो एक बार पीसीबी क्या करता है, इसके स्पीड को कम करता है और टेम्परेचर यहाँ पे कम करता है। लेकिन अगर इसमें प्रॉब्लम क्या होता है कि कभी कभी क्या होता है कि इसका जो फ़ैन होता है, जैसे अभी ये फ़ैन बंद हो गया, जब फ़ैन हमारा बंद हो जाता है या ख़राब हो जाता है तो इसमें क्या होता है, जब हमारा कंडेंसर का जो ये कंडेंसर होता है इसका हीटिंग हमारा बढ़ने लगता है। जब हमारा कंडेंसर का हीटिंग जब बढ़ने लगता है तो यहाँ पे डिस्चार्ज का भी टेम्परेचर हाई होने लगता है। तो उस बेस में क्या करता है, ये जो है सेंसर सेंस करता है और कंप्रेसर को बंद कर देता है, एसी को बंद कर देता है। तो उसके वजह से हमारा ये जो कंप्रेसर है वो हमारा बच जलने से बच जाता है। तो सबसे पहले ये डिस्चार्ज सेंसर आपका हो गया। अब दिखाते हैं आपको, यहाँ पे एक लिक्विड लाइन में सेंसर लगा होता है, आप देख सकते हो ये लिक्विड लाइन का सेंसर है, जो कि कंडेंसर से जो हमारा एसी का गैस जाता है कंडेंसर में, तो कंडेंसर के एकदम एंड में जो जो पाइप निकलता है वहाँ पे यहाँ पे ये देख सकते हो, यहाँ पे सेंसर लगा हुआ होता है। अब ये सेंसर क्या काम करता है कि जो भी हमारा गैस में टेम्परेचर जाता है वेपर में, तो यहाँ पे आते आते यहाँ पे लिक्विड हो जाता है, तो ये लिक्विड के टेम्परेचर को सेंस करता है और पीसीबी को कमान देता है कि मतलब हमारा जो है टेम्परेचर यहाँ पे ठीक है और चल इसको जो है परमानेंट चालू रखता है कंप्रेसर को। लेकिन अगर इसमें यहाँ पे भी अगर आप देखें तो अगर ये फ़ैन बंद हो गया और यहाँ पे टेम्परेचर जो है कंडेंसर में हीटिंग बढ़ रहा है, लिक्विड लाइन का क्या होगा, यहाँ पे लिक्विड हमारा नहीं बनेगा। तो जब हमारा लिक्विड नहीं बनेगा, इसको टेम्परेचर नहीं मिलेगा, तो ये क्या करेगा, कंप्रेसर को बंद कर देगा। एक तरह से आप कह सकते हैं ये जो है कंप्रेसर के लिए सेफ्टी डिवाइस रहता है, जो कंप्रेसर को भी बचाता है और पूरे एसी के पीसीबी को भी बचाता है। तो ये दो सेंसर हो गए, ये लिक्विड सेंसर और ये डिस्चार्ज सेंसर। अब हम दिखाते हैं, ये एक सेंसर ये पीछे लगा होता है। अब ये जो हमारा होता है वो एम्बियंस सेंसर होता है, इसको एम्बियंस सेंसर बोलते हैं। ये क्या काम करता है, जो हमारा बाहर का, जो हमारा इसमें फ़ैन लगा होता है, जैसे आप देख सकते हो ये हमारा फ़ैन लगा हुआ है। ये फ़ैन क्या काम करता है, इसके हीटिंग को बाहर निकालता है। जैसे पीछे से शक करता है एयर को और बाहर की तरफ हीटिंग पूरा बाहर निकालता है। तो जो एयर शक करता है, जो यहाँ से एयर बाहर से हमारा शक करता है कंडेंसर के अंदर हीटिंग निकालने के लिए, वो एयर का टेम्परेचर कितना है और वो ए, क्या कंडेंसर का जो टेम्परेचर है उससे ज़्यादा है या कम है। अगर ज़्यादा रहेगा तो ये सेंसर जो है पीसीबी को कमान देता है कि ये हमारा टेम्परेचर ज़्यादा है, इसकी वजह से आउटडोर को बंद कर देता है। लेकिन अगर प्रॉपर रहेगा तो यहाँ से वो सेंस करके बताएगा कि प्रॉपर है, तो वो हीटिंग निकलते रहता है। ये जो हमारा जो रेफ्रिजरेंट का हीटिंग निकालता है वो ये फ़ैन जब चलेगा तभी हमारा एयर कंडीशनर का कंडेंसर का हीटिंग निकालता है। जैसे कि ये फ़ैन चल रहा है अभी, जब हमारा फ़ैन चलता है तो इसमें जो टेम्परेचर है, जो एयर हमारा बाहर से जाता है यहाँ से, तो ये सेंसर इसीलिए लगा रहता है कि जो हमारा बाहर से टेम्परेचर, जो मौसम में अभी जैसे समझ लीजिए कि मौसम का कितना टेम्परेचर है, जो एयर का टेम्परेचर वो कितना है, वो ये सेंस करके बताता है कि हमारा मौसम का इतना टेम्परेचर है। तो ये ज़्यादातर जो है हमारे जो कि हमारा जो टेम्परेचर, मौसम का जो टेम्परेचर होता है, बाहर का जो एयर का टेम्परेचर है, वो जो है फोर्टी फाइव से तो ज़्यादा जाता नहीं है कि फिफ्टी जाए, फिफ्टी फाइव जाए। तो ये जो सेंसर ज़्यादातर जो काम करता है, जैसे हमारा डक्टिंग में एसी लगा हो, डक्ट में दस बारह एसी लगा हो और हीटिंग निकलने का जगह ना हो, तो वहाँ पे ये सेंसर अगर वो डक्ट में हीटिंग ज़्यादा है और वहाँ पे दस बारह एसी हो, एयर फ्लो निकलने का जगह नहीं रहता है, तो वहाँ पे हीटिंग जो रहता है उसको ये सेंस करता है और वो कंप्रेसर को कट ऑफ कर देता है कि यहाँ पे हीटिंग ज़्यादा है, इसलिए हमारा कंप्रेसर नहीं चल पा रहा और रेफ्रिजरेशन की क्रिया, जो कंडेंसर की क्रिया पूरी होनी चाहिए रेफ्रिजरेशन की, वो पूरा नहीं हो पाता है। तो ये जो है मौसम का जो एयर का टेम्परेचर होता है बाहर का, वो बताता है। तो ये एम्बियंस सेंसर और यहाँ पे एक लिक्विड सेंसर है और ये डिस्चार्ज सेंसर। अब ये तीनों हमारा तीन सेंसर इन्वर्टर के आउटडोर में लगा होता है और इंडोर में जो होता है वो दो सेंसर लगे होते हैं। टोटल इन्वर्टर में पाँच सेंसर लगे होते हैं, जो कि तीन आउटडोर में लगे होते हैं और दो जो है इंडोर में लगे होते हैं। अब आपको लेके चलते हैं इंडोर पे और दिखाते हैं उसमें जो है सेंसर जो लगे होते हैं वो क्या काम करता है।
तो हम लोग अभी आ गए हैं जो कि इंडोर का पीसीबी है, इन्वर्टर का। आप देख सकते हो कि हम लोगों ने यहाँ पे इंडोर का पूरा पीसीबी भी खोल लिया है, कॉयल भी खोल लिया है, क्योंकि इसका लीक फाइंड आउट हो रहा है, लीकेज टेस्टिंग हो रहा है, तो इसके लिए रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। तो आप देख सकते हो ये पीसीबी हम लोगों ने पूरा खोल लिया है। इसमें जो होता है वो दो सेंसर लगे होते हैं, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। आप देख सकते हो एक सेंसर जो होता है वो कॉयल में लगा हुआ है। ये कॉयल में जो सेंसर लगा हुआ है ये क्या करता है, जो गैस हमारा रनिंग कर रहा है, जो गैस रनिंग कर रहा है उसके टेम्परेचर को सेंस करता है कि यहाँ पे कितना चील्ड आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, उसके टेम्परेचर पे ये सेंस करता है। समझ लीजिए कि आपका गैस लीकेज हो गया है, तो जब गैस आपका लीकेज हो जाएगा तो यहाँ पे जो कूलिंग होना चाहिए वो कूलिंग इसको नहीं मिलेगा। तो ये क्या करेगा, पीसीबी को बंद कर देगा और इसमें जो है पीसीबी में अलार्म आना चालू हो जाएगा। कूलिंग के टेम्परेचर को सेंस करता है कि कितना ठंडा यहाँ पे है। ये जो है ये जो है सेंसर जो होता है ये कॉयल पे लगे होते हैं। जबकि जैसे कि हम लोग जो है सेट करते हैं एसी कि 24 पे सेट कर दिए या 23 पे सेट कर दिए, तो रूम का जो टेम्परेचर है वो कितना है वो ये सेंस करता है। जब हमारा रूम का टेम्परेचर मान लीजिए आप 23 पे सेट किए हैं और रूम का टेम्परेचर 28 है, तो ये सेंस करेगा यार तो हमारा तो सेटिंग जो हुआ है वो 23 का हुआ है, लेकिन हम 28 पे है, तो ये क्या करता है, कंप्रेसर को स्टार्ट करता है। कंप्रेसर को स्टार्ट करता है तो कूलिंग होना चालू होता है। तो ये जो है रूम के टेम्परेचर को सेंस करते करते जब 23 तक लेके आता है, फिर उसके बाद कंप्रेसर को बंद कर देता है। तो ये जो है सेंसर रूम के एयर के टेम्परेचर के ऊपर काम करता है। तो इस तरीके से हमारे इन्वर्टर एसी में पांच जो है सेंसर लगे होते हैं और पांचों किस तरीके से काम करते हैं और कैसे काम करते हैं ये आपको इस वीडियो में मैंने जानकारी दिया है। तो गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे।